HBX का वेट करना चाहिए या टियागो एनारजी ही ले ले लें यूकि टियागो एनारजी दोस्तो फाने ले आई लॉंच हो चाहिए तो बिल्कुल इसी मेंटर पर मैं आज बात करूँगा और इस गाड़ी के फुल डेटेल बताऊंगा और ये भी बताऊंगा क्या गाड़ी आप लोग के लिए एक टेस्ट बाई है ये नहीं है तो हेलो दोस्तो गाड़ी के इस वीडियो में आप सद्धिकास वागयत है यहां पर जैसे कि मैं आज बात करूँगा टियागो के एनारजी के वर्जन के बारे में दोस्तो देखे ये गाड़ी गर देखा जाए आपको अब यादो फोर्ड फ्री स्टाइल जो गाड़ी आती है ये भी दोस्तो एक प्रॉसवर है बिल्कुँ सेग्मेंट की गाड़ी है वही चीज यह भी है ये बस क्या है कि उससे थोड़ा से चोटी है तो ये एक स्मॉल हैच्बैक क्रॉसवर है दोस्तों तो मेरे खासे देख तो हम वात करें जो हमइं मिलेंगे पूल्स ब्टन स्टार्उश जो देखने को ac 수도 से कामरा देखने ऋम्र के nineteen प्रकर हाई इंच की तर्स्कीन भी होने वाली है यह दोस्तों जैङन म sophac ऐ सारी चीजे बढ़ेस इम्हें चीजिश भी incomodoaz 19 million मिलेगी यहाँ पर आप देखागी में taste थोड़ी सी difference हो गई है, थोड़ी सी बढ़ सी गई है, विट बढ़ गई है, तो इसका मतलब यह नहीं है दोस्तों, कि गाड़ी में पहले से ज़्यादा जगा हो गया, क्योंकि दोस्तों जो changes हुए है, वो exterior तरफ हुए है, padding वगरा बस extra लगा दी गई है, और गाड़ी की height ब भी जाएगा fire red और एक last दोस्तों, यहाँ पे foresta green, total चाल करें यहाँ आपको देखने को मिलेगा, वही है, price की बात करूँ, और models की, यहाँ पे हमें आपको दो model देखने को मिलेगा, एक automatic और manual, वही manual की price start होगी, 6.57 lakh से, एक showroom दिल्ली price, वहीं टियागो आटोमेटिकी कीम यानि AMT दोस्तों, स्टार्ट होगी, 7.09 lakh से दोस्तों, तो pricing दोस्तों, मुझे ठीकी लगी, वहीं से एक अलग मुद्दा start होता है, दोस्तों, कि Tiago NRG लेलू या HBX का weight कर लूँ, तो दोस्तों, देखे, Tiago जो है, दोस्तों, हम दोको पता है, small hatchback के platform पे best है, गाड़ी out, लेकिन अगर आज के time पे आपको गाड़ी देना ही है, दोस्तों, आपको ऐसी गाड़ी चाहिए, जो राप सड़कों भी पे अच्छा फामों कर लो, गाड़ी small hatchback हो, तो दोस्तों, Tiago is the best option for you, पहले भी मैंने बुला, लेकिन अगर आज दोस्तों, को weight कर सकते हो, तो दे देखने को मिल सकती है, तो उस basis पर अगर देखा जायता, दोस्तों, HBX कहीं न कहीं से better value provide करता हुआ देखेगा, तो जो कि इस से अच्छा performance भी देगा, दोस्तों, वो हमें turbo control unit में भी देखने को मिलेगा, तो overall दोस्तों, conclusion यह है कि आप HBX के लिए wait कर सकते हो, तो wait कर लो वो better option रहने वाली है दोस्तों, और उमीद करता हूँ कि वीडियो आप सबको पसंद आई हो, और आप लोकी confusion दूर हुई हो, तो वीडियो को like कर दीजेगा, चैनल को subscribe कर दीजेगा, ऐसे ही आटों हो, ऐसे जोड़े updates पाने के लिए, मिलते हैं आप सभी से ऐसे ही next वीडिय है दोस्तों